कुछ पानी हमारी किड़नी और लीवर में मुझूद होता है। हमारे पेट, ब्लैडर यानि की मुत्राशय और रीड की हड्डियों में स्पाइनल फ्लूइड की तरह जमा होता है। हमारे दिल और दिमार लगभग 25 प्रतिशत तक पानी से बने होते हैं। वही हमारे फेटों में लगभग 83 प्रतिशत पानी मुझूद होता है। लेकिन पूरे शरीर में सबसे जाधा पानी हमारी सेल्स यानि की कोशिकाव में मुझूद होता है। आपको जानकर हेरानी होगी कि हमारी हड्डियां जो की पूरी तरह सक्त और सूखी दिखाए देती हैं। उनके अंदर भी 31 प्रतिशत तक पानी होता है। इस तरह से कुल मिला कर अगर देखा जाए तो हमारी शरीर में सबी अंगों को अपना काम सही तरह से करने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ती ही है। और इसी वज़े से एक व्यक्ति चाहे खाना खाये बिना लंबे समय तक रह ले लेकिन पानी पिये बिना एक दिन भी नहीं रह सकता। पानी हमारे शरीर के लिए इतना अधिक ज़रूरी होने की वज़े से हमें इस से जुड़े नियमों का पालन करना बहुत आवशक हो जाता है। जोडों में दर्द, कब्स, माईग्रेन, तवचा पर दाग दब्बे और पिंपल्स होना, बालों का जढ़ना, लगातार पेट और आतों से जुड़ी समस्याय बने रहना, भोजन का ठीक तरह से न पचना, शरीर में कमजोरी और आलस रहना, रात में अच्छी नीन ना आना किडनी से जुड़ी बिमारियां, तवचा में सुखा पन और जूरिया होने के साथ साथ, गैस यूरिक एसिड मोटा पा और शरीर की नसों में कमजोरी आने चैसी, लगभग 40 से जाधा बिमारियां सिर्फ पानी पीने से जुड़ी हुई गलतियों के कारण होती है, आज कल क कभी भी नहीं पता चल पाती, जो व्यक्ति अपनी लाइफ में किवल पानी को सही तरीके से पीने की आदट डाल लेता है, वह हर मुसम में स्वस्थ और निरोगी बना रहता है, लंबी उम्र तक आखे, हड़िया, बाल और तवचा जबान बनी रहती है, पेट हमेशा साफ जहता है और स्किन हमेशा ग्लो करती रहती है, और इतना ही नहीं, कई तरह की बिमारीयों को केवल पानी पीने का तरीका बदल देने से पूरी तरह ठीक किया जा सकता है, और सिर्फ और सिर्फ पानी की मदद से ही बिना डाईट और एक्ससाइज के एक महिने में 5 किलो से पानी पीने से जुड़े हुए नियम वैसे तो बहुत आसान है लिकिन इनके फायदे अध्भूत है आईए जानते हैं हमें पानी कैसे और कितनी मात्रा में पीना चाहिए कब कब और किस तरह पीना चाहिए और अलग-अलग समस्याव से किवल पानी के इस्तमाल से कैसे चुट करा पाया जा सकता है दिन भर में पानी पीने की मात्रा हर व्यक्ति के शरीर के आकार, वजन, फिजिकल एक्टिविटी और मौसम पर निर्भर करती है रोजाना हमारे शरीर से बेशाब, मल और पसीने के जरिए पानी लगातार कम होता रहता है और साथ ही बोलने और सास लेन को दिन भर में धाई से लेकर साड़े तीन लिटर तक पानी पीने की सलह दी जाती है और महिलाव को 2-3 लिटर पानी पीना शरीर के लिए अच्छा माना जाता है अगर आप रोजाना सुभा या शाम के समय वरकाउट करते हैं तो उस थिती में पानी की मात्रा को थोड़ा ब भी हो सकती है आप दिन भर में सही मात्रा में पानी पी रहे है या नहीं इसे पेशाप यानि की यूरीन के कलर से पहचाना जा सकता है अगर आपके पेशाप का रंग पीला है तो यह निशानी है कि आपका शरीर दिहाइडरेटेड है और आपको पानी पीने की आवशक्ता ह वहीं अगर आपकी यूरिन का कलर पानी के तरह साफ होता है, तो यह दर्शाता है कि आपकी बोडी पूरी तरह हाइडरेटेड है. हमें पानी कब-कब पीना चाहिए? इस से ज़ादा ध्यान देने वाली बात यहा है कि हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए. क्योंकि गलत समय पर पानी पीने से हमारे शरीर पर सबसे ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है अच्छी सेहत और पानी से मिलने वाले सभी तरह के पोशक तत्वों का पूरी तरह लाब उठाने के लिए अपने दिन की शुरुवाद चाय या कॉफी की जगा पानी से करें चाहे प्यास लगी हो या न लगी हो रोजाना सुबह उठकर एक से दो ग्लास यानी की लगबग 500 एमिल पानी ज़रूर पीएं खाली पेट पानी पीने से हमारे पेट और आतों की अच्छी तरह से सफाई होती है और साथ ही राद भर में जमा हुई मुह की लार भी पेट के अंदर पहुच पाती है आयरवेद में सुभा सुभा बनने वाली मुह किलार को सोने से भी जादा महत्वपूर्ण पताया गया है क्योंकि सुभा के समय बनने वाली मुह किलार में हमारे शरीर के लिए आवशक सभी तरह के एंजाइम्स होते हैं जो कि खाली पेट पानी पीने से हमारे शरीर में प्रविश करते हैं और हमारी सेहत पर अच्छा प्रभाव ढालते हैं एक ग्लास में लगभग 200 ml पानी आता है और इस तरह दिन भर में धाई से लेकर 3 लिटर पानी पीने के लिए सुबह खाली पेट दो ग्लास याने की 500 ml एक ग्लास नाशते के आदे गंटे बाद एक एक ग्लास दिन के खाना खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट बाद दो ग्लास पानी शाम के समय एक गंटे के अंतराल में और एक एक ग्लास रात के खाने के 40 मिनिट पहले और 40 मिनिट लावा अगर आप रोजाना जीम या वर्काउट करते हैं या आपकी जौब में बाहर गुमना चलना फिनना या शारीरी काम करना शामिल है तो काम करने के दोरान बीच बीच में आधा आधा ग्लास करके लगभग दो ग्लास पानी जरूर पीए यह तो हो गई बात हमें कब कब पानी पीना चाहिए अब जानते हैं हमें पानी कब नहीं पीना चाहिए कभी भी खाना खाने के तुरन पहले या तुरन बात पानी ना पीए क्योंकि ऐसा करने से खाया हुआ भोजन ज्यादा पतला हो जाता है और खाना ठीक से नहीं पच पाता जब हम खाना खाते हैं तो खाने के पहले निवाले के साथ ही उस खाय हुए भोजन को पचाने के लिए हमारे पेट में digestive juices याने की पाचकरस बनना शुरू हो जाते हैं पाचकरस अपनी गर्मी से पेट में मुझूद भोजन को पचाते हैं ठीक उसी तरह जिस तरह से हम कच्चे खाने को गरम करके पकाते हैं खाने की तुरंद बाद पानी पीलेने से खाना ठीक तरह से पचने की जगा सड़ने लगता है और ग्यास बनने लगती है अगर आपका दिन भर बैठने का काम है तो खाना खाने के तुरंद बाद पानी पीने की वज़े से बनी गैस हमारे शरीर के दूसरे अंगो में भी जाकर जमा हो सकती है जिसकी वज़े से समय के साथ साथ पेट, सर और जोडों में दर्द रहने की समस्या होने लगती है पेट का खाना नहीं पचने की वज़े से जो सबसे बड़ी समस्या होती है वह है एसिडिटी और जो लोग लगातार खाना खाते ही पानी पी लेते हैं उन्हें लंबे समय तक पेट में जलन और एसिडिटी की समस्या का सामना करना पड़ता है अगर लगातार पेट का खाना ठीक तरह से नहीं पचे तो इसके चलते शरीर में कोलेस्टरॉल भी बढ़ने लगता है और साथ ही यहाँ शरीर में यूरीकैसिट की मातरा को भी बढ़ाता है इसलिए कभी भी खाना खाने की तुरन बाद या पहले पानी न पीए हमेशा खाना खाने के 40 मिनिट से 1 घंटे बाद ही पानी पीए अगर आप बहुत ज़्यादा सुखा भोजन करते हैं तो खाना खाने की तुरन बाद 2-3 घुट पानी पीआ जा सकता है लेकिन फिर भी अगर आपको ज़्यादा पानी पीने का मन करें तो पानी पीने की जगा छाच, निम्बू पानी या सीजनल फोलो का जूस पिया जा सकता है इसके साथी रात की भोजन के बाद पानी की जगा दूद का सेवन करें जभी आप सुभ़ के समय खाली पेड़ पानी पीएं तो हमेशा इसे पेशाप करने के पहले ही पी लें और ठीक इसी तरह दिन में हर समय पानी पेशाप करने के तुरन बार कभी न पीए क्योंकि जब हम पेशाब करते हैं तो हमारे शरीर के अंद्रूणी अंग तेजी से सिकूडते हैं और ऐसी स्थिति में तुरन पानी पी लेने से अंद्रूणी अंग और नसे कमजोर होती है जिसकी वज़े से धीरे धीरे पेशाब न रोक पाने और पानी ठीक से न पचने की समस्या पेदा हो जाती है और पानी पीते ही बार-बार पेशाब आने लगती है चाई या कॉफी जिसी गरम चीजों के तुरन बार थंडा पानी न पीए क्योंकि ऐसा करने से हमारे गले और टॉंसिल्स को नुकसान पहुचता है ठीक इसी तरह थंडी ताशिर वाले फल, खटे फल या जिनमें पहले से ही अधीक मातरा में रस पाया जाता है उन्हें खाने के तुरन बार पानी पीना अवाइट करें क्योंकि पानी पीलेने से वह हमारे पेट में पूरी तरह पच नहीं पाते जिसकी वज़े से सर्दी खासी और पेट खराब होनी की संभावना काफी ज़्यादा बढ़ जाती है